वरुन गांधी ने अपने लोगसवाश्वेत्र के वासियों को लिखा पत्र कही बड़ी बात उतरप्रदेश के जनपत पीली भी से भाजपा सांसद वरुन गांधी ने टिकेट कटने के बाद गुरुवार को अपने संसदिय शेत्र के लोगों को पत्र लिखकर आम आदमी की आवास को उठाते रहने की बात कही वरुन गांधी ने अपने इस पत्र को सोशल मीडिया पर भी शेयर किया उन्होंने पीली भी द्वासियों को प्रणाम करते हुए लिखा है कि एक सांसद के तौर पर मेरा कारेकाल समाप्त हो रहा है पर पीली भी से मेरा रिष्टा अंतिम सांस तक खतम नहीं हो सकता सांसत के रूप में नहीं तो बेटे के तौर पर सही मैं आजीवन आपकी सेवा के लिए प्रतिबद हूँ और मेरे दर्वाजे हमेशा पहले जैसे ही खुले रहेंगे मैं राजनितिक में आम आदमी की आवाज उठाने आया था और आपसे यही आशुरवाद मांगता हूँ कि सदेर यही कारे करता रहूँ भले ही उसकी कोई कीमत चुकानी पड़े मेरा और पीली भीत का रिष्टा प्रेम और विश्वास का है जो किसी राजनितिक गुणा भाग से बहुत उपर है मैं आपका था आपका रहूंगा अपने पत्र में पीली भीत के साथ अपने पुराने रिष्टे को याद करते हुए वरुन कांधी ने लिखा कि पीली भीत वासियों को मेरा प्रणाम आज जब मैं ये पत्र लिख रहा हूँ तो अंगिनत यादों ने भावुक कर दिया है मुझे वह तीन साल का छोटा सा बच्चा याद आ रहा है जो अपनी मा की उंगली पकड़ कर 1983 में पहली बार पीली भीत आया था उसे कहां पता था कि एक दिन ये धर्ती अपनी करम भूमी और यहां की लोग उसका परिवार बन जाएंगे मैं खुद को सौभाग इशाली मानता हूँ कि कोई मुझे कई बर्सों से पीली भीत की महान जनिता की सेवा करने का मौका मिला है आपको वदाने की भाजपा ने इस बार उतर प्रदेश के पीली भीत संसदिय शेत्र से वरुन गांधी की बजाए उतर प्रदेश सरकार के मंतरी जितन प्रसाद को उम्मीदवार बनाया हाला कि पार्टी ने उनकी मा और वर्तमान सांजाद मेनका गांधी को उतर प्रदेश के सुल्तानपूर संसदिय शेत्र से ही उम्मीदवार घोशित किया है जैगरुदेव हॉस्पिटल महोली रोड मत्रा हमारे यहां माइनर ओटी इमर्जेंसी आईसी यू पी आईसी यू सभी प्रकार की सिटी स्कैन एक्सरे अल्टरा साउंड अत्याधूरिक पैथोलोजी लैब प्राइबेट एवं जनर्र बार्ड डिलक्स रूम महिला चिकेस दातों का उप्चार सभी प्रकार की उप्रेशन उचित दर पर दवाईयां 24 घंटे एम्बूलेंस सुविधा जनपत में सबसे कम दर पर 100 रुपे में OPD सुविधा उपलब्ध है संपर करे 8650-777-901